नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो आईए देखते हैं, पहला प्रसन देखिए यदी सभी राज्य सरकारों को कोई एक सरकारी पत्र भीजा गया हो, तो उसे क्या खहते हैं? इस वीडियो में पिछले एर में आये हुए प्रस्ण पत्रों को सामिल किया गया है तो आपको बताना है पहला प्रस्ण है यदि सभी राज्य सरकारों को कोई एक सरकारी पत्र भेजा गया हो तो उसे कहते हैं परिपत्र परिपत्र जो होता है जहां पर प्रेशिति या पर प्राप्त करता कई होते हैं और एक पत्र के द्वारा एक पत्र लिखा जाता है उन्हों सभी प्रेशितियों के लिए तो उसे कहते हैं परिपत्र अगला प्रसना है अधिसूचना का प्रयोग किस छेत्री में नहीं किया जाता है आप सभी जानते हैं अधिसूचना गजट हो गया अवकास हो गया इन चीजों के संबंद में जारी की जाती है आपको बताना है कि अधिसूचना का प्रयोग किस छेतर में नहीं किया जाता है नियम में आदेश और अधिकार में अधिसूचना का प्रयोग किया जाता है जबकि कर्तब में से इसका कोई संबंद नहीं है तो दो के लिए आपका सी हो गया राइट भिकल अगला प्रस्न देखिए उद्देश्ट में करता के साथ और क्या रहता है तो काफी आसान प्रस्न है उद्देश्ट में करता के साथ करता का विस्तार रहता है ऐसे अगर बात की जाए कि वाक्य में करता के साथ क्या रहता है तो करता के साथ विदेह आता है करता को हम उद्देश्य बोलता है तो उद्देश्य होता है और विदेश्य होता है किसी भी वात की में लेकिन यहाँ पर प्रस्न है कि उद्देश्य में करता के साथ और क्या हो सकता है तो करता का विस्तार हो सकता है एक फ्रेज की रूप में वाक्यांस की रूप में आपका क करता हो सकता है उद्धिश्य भी ऐसे होता है इतना यह नहीं आपका क्रिया विशेशड विशेशड और क्रिया विशेशड के लिए भी आप कह सकते हैं कि उनके लिए भी वाक्यांस या उप वाक्यों का प्रयोग कर सकते हैं अगला प्रस्द है जो सब्द वाक्यांस वाक्या सब्सक्राइब के तथा सब्सक्राइब को जोड़ते हैं उन्हें क्या कहते हैं जिसे आपका और अथ्वा तत्हा कोई और प्रसंद्यान मुझे धन्ध्यान में हा रहता और यहां पर गलती से मैंने आपको C option तो इस प्रस्ण के लिए आपका right answer D होगा जो सब्दों वाक के आंसो वाक के तता सब्दों को जोड़ते हैं उन्हें समुच्छे बोदक सब्द करते हैं जिसे मोहन आया और राम गया तो यहाँ पर आपका जो और होगा यह दो वाक्क्यों को जोड़ रहा है न तो और आपका समुच्छे बोदक तो इन्हें समुच्छे बोदक करते हैं डी आपका बिल्कुल सही विक्रब होगा अगरा प्रस्ण है भाव वाच्ची आपको बताना है इन चारों अप्सन में से तो तोते से उड़ा नहीं गया जहां पर भाव की प्रदानता होती है तो आपका बिल्कुल भी हो गया राइट आंसर देखे वाच्चे तीन प्रकार के होते हैं हिंदी में कर्तरी वाच्चे, कर्म वाच्चे और भावाच्चे ये तीन प्रकार के होते हैं कर्तरी वाच्चे में कर्ता की प्रदानता होती है जैसे असोक ने आईस क्रीम खाई कर्म वाच्चे में कर्म की परदानता होती है जैसे आपका A और D आप सुनो गया और भाव वाच्चे आपके सामने है जहां पर भाव की परदानता होती है साथ ही एक चीज़ आप ये भी जानते लिए कि भाव वाच्चे में कर्म वाच्चे की तरह ही आपको वाक्य दिखाई देगा लेकिन इहां पर भावनाओं की भाव की परधानता होती है तो इस प्रसने के लिए आपका बी हो जाएगा राइट आंसर तो वाच्चे के बारे में जितनी चीज़े आपको बताए गई यह सारी चीज़े आप द्यान लेकेंगे अगला प्रसन प्रसनियों तथा वस्त्वों के बीच तुलना की जाती है तो क्रिया किस रूप में दिखाई पड़ती है तो आप सभी भी आंसर करते चलेंगे आप सभी जानते हैं जैसे बोलते हैं नमोवन राम से बड़ा है तुलना की जाती है तो यह आपका उत्तरा अवस्ता होता है और जब किसी को बहुत सारे लोगों की मद्धे में से बहुत सारे लोगों के बीच इसी एक को सरसेष्ट बताना होता है तो वहाँ पर उत्तमावस्था होती है ठीक है इंगलिज में आप पढ़ते होंगे पाश्टिव डिगरी कमपरेटिव डिगरी और सूपर लेटिव डिगरी तो ती नमस्थाएं होती है अगला देख लिजी इस प्रसने के लिए आपका सी होगे या राइट आंसर अगला प्रसन है आपका मुझे बताओ तो तुम्हारा जन्म कब और कहां होगा था वाक के का भेद बताईगी देखिए रचना या बनावट के आधार पे वाक के तीन प्रकार के होते है पहला होता है आपका सरल वाक के दूसरा आपका होता है मिस्र वाक के और तीसरा आपका होता है संयुक्त वाक के सरल वाक के में क्या होता है एक ही विदेह और एक ही उद्देश्य होता है वही पर संयुक्त वाक के में एक से अधिक उदेश्या और एक से अधिक बिलेह होता है जबकि मिस्र वाक्य में एक किसी कारे के उपर किसी क्रिया के उपर दूसरी क्रिया की निर्भरता बताई जाती है तो आपको बताना है इस प्रसने के लिए राइट आंसर मिस्र वाक्य मुझे बताओ तो तुम्हारा जर्मक कब और कहां हुआ था यहनि उसको बताना है कि उसका जर्मक कब और कहां हुआ था तो इस तरह से आप ध्यान लखेंगे ऐसा नहीं कि बस आपने और देखा और आपने बोल दिया सहयुक्ति वाक्य आपको वाक्य का पूरा प्रारूप समझना है कि वाक्य के तीन तरगे हो सकते हैं रचना या बनावट के आदार पर अगर वहीं वाक्य के बारें पूछा जाए कि उत्पत्ति के आदार पर तो वाक्य के चार प्रकार के होते हैं देशस बिदेशत तद्वह तत्सम तो उसकी विचार्चा करेंगे आगे अगला प्रस्ण है सुद्रवाक के छाटिए कि दिखिए कई रेलवे की तो गलत हो गया क्यों तो एक ही होता है ने रेलवे के कई करमचारी होना चाहिए था इसमें आपके अवस्ता 40 वर्स है, देखें, ये द्यान रखेगा, कभी-कभी वाकि में यहाँ पर न ऐसे लिखा आ सकता है, 4-0, उसमें आपका वाकि गलत होगा, ये वाकि यहाँ पर विल्कुल सही है, इस समय आपके अवस्ता 40 वर्स की है अगला देख लिजिए C में इस प्रस्न के लिए का राइट विकलब तो B हो गया COD देख लिजिए क्या-क्या इसमें गलतिया है हम तो अवस्त ही जाएंगे अगर यहां पर यह लिखा जाता हम तो अवस्त ही जाएंगे इसी तरह से आपका D वाला भी वाके सुद्ध नहीं है अगला प्रस्न है सर्प, मेडग, सिंग, घोड़ा, वानर, हाथी आदे को समझाने वाला सब्द है दिखी हरी एक ऐसा सब्द है हरी सर्प के लिए भी प्रयोग किया जाता है मेडग के लिए भी हरी सब्द का प्रयोग किया जाता है सिंग के लिए भी घोड़ा, वानर और हाथी इन सभी के लिए हरी सब्द का प्रयोग किया जा सकता है तो आपका बिल्कुल C होगी आपका इस प्रस्न के लिए राइट आंसर अगला प्रस्ण है कौन सी प्राचीन भासा नहीं है तो संस्कित से आपका पाली उसके बाद प्राकित भासा आये थी प्राकित से आपका अप भरंस भासा का विकास हुआ अप भरंस भासा से अवहट भासा का विकास हुआ और वहाँ से फिर हिंदी वासा विक्सित हुई थी ये देखिए तीनों जो है आपकी संस्कित के बाद पाली आया पाली के बाद प्राकित आया फिर अपबरंश आया अब हट भी है ये सबी आपकी प्राचीन वासा आया है जबकि पंजाबी आपका ये नई विक्सित भासा है तो अपबरंश की कौन से भासा किस अपबरंश से किस भासा का विकास हुआ है हिंदी की कुल पांच उपबासा है अठारफ बोलिया है तो ये सबी चर्चा मैंने किये हुई है आलेडी अगला प्रसुन देख लिजी अनिश्या वाचक सर्वनाम का अपदान कारफ में होता है कि जैसे कोई आ रहा है कुछ लोग जा रहे हैं तो इसका अगर बहुद अचन में और अपदान कारफ में अपदान कारफ अहन्य अलग होने के अर्थ में से भी वक्ति होती है आपादान कारक की कुल आठ कारक और आठ विदक्तियां होती है तो इस प्रस्न के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा बहु अचन रूप में किन्नी से यानि किन्नी से अलग होने के अर्थ में अनेस्य वाचक सर्वनाम का बहु अचन रूप होगा सी आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा अगला प्रस्न है पुलिंग वाचक सब्द चाटिए अगर इसमें से देखा जाए तो पायल प्लेट तलवार पायल और तलवार तो आपका इस्त्रिलिंग सब्द हो गया प्लेट की बारे में बताना है कि प्लेट आपका इस्त्रिलिंग सब्द है या फिर पुन्सक लिंग है क्या आपको बताना है यह आपकी लिए असाइन्मेंट है तो यहां पर आपका कैमरा बिल्कुल पुलिंग वाचक सब्द हो जाएगा तो मैं आपको इन पर बदा देता हूँ कि प्लेट, तलवार और पायल ये तीरों इस्ट्रिलिंग सब्द है जबकि कैमरा आपका पुलिंग वाचक सब्द है अगला प्रस्थन है पाउना का पर्यावाची होगा पाउना अधिति को बोलते हैं पाउना तो पाउना का पर्यावाची यानि आगंतुक, अतिति पाउना का तात्पर अतिति से है तो इसके लिए पर्यावाची होगा यहाँ पर शी, आगंतुक अगला प्रस्थन है इन में से किस में निर उपसर्ग नहीं है उपसर्ग ऐसे वाक्यांस होते हैं जिने किसी सब्द के प्रारम में जोडने से उस सब्द के अर्थ में परिवर्थन हो चाता है हिंदी, संस्कृत, उर्दू, फार्षी इन सभी के अलग-अलग उपसर्ग की संक्या है इन में से बताना है किसमें निर उपसर्ग नहीं है देखिए इसमें निर उपसर्ग नहीं है जबकि यहाँ पर निर उपसर्ग है निर प्लस देज, निर प्लस वाह, निर प्लस बल तो A में आपका निर उपसर्ग नहीं है तो आपका हो गया बिल्कुल राइट आंसर ए अगला प्रस्ना है सुद्ध वाक्य चाटना है आपको पहला देखिए अगर आप ए बिकल्प में मुझे से यह काम संभव नहीं हो सकता ठीक है यह वाक्य आपका पुड़ रूपेड सही नहीं है अगला है वाक्य आपका बिल्कुल बात नहीं करना चाहते थी अगर इसको देखा जा तो यह वाक्य आपका बिल्कुल सुद्ध है C है मैं आपकी भक्ती करता हूँ तो यह भी वाक्य सही नहीं है सुद्ध नहीं है डी है आपका बाग और बकरी एक गाट पानी पीती हैं तो पानी पीते हैं होना चाहिए यह वाक के भी सुद्ध नहीं है तो यहाँ पर बिल्कुल आपका भी हो जाएगा राइट आंसर अगला प्रसन देखे इसी के साथ समीप छोटा तथा गौड की आर्थ में कौन सा उपसर्ग आता है यानि किस उपसर्ग का आर्थ समीप या फिर छोटा या फिर गौड की आर्थ में लिया जाता है तो उप उप सर्ग जैसे हम बोलते हैं उप वन यानि वन के पास उप वास यानि वास करना उपन समीब तो उप का अर्थ समीब छोटा और गौड की अर्थ में लिया जाता है डी होगे आपका राइट विकल्प अगला प्रसना है कुंदन का पर्यावाची होगा बिल्कुल सही हम यह आपका हो जाएगा राइट आंसर इस प्रसना के लिए देखे इस तरह के प्रसना भी आते हैं हिंदी से इंगलिस और इंगलिस से हिंदी पूछ देता है तो ड्राउन मैं कैचेज और इस्टा डूबते को तिनके का सहा रहा है यह आपका कहवत यह लोगोगती बन जाएगा इसका आर्थी होगा तो सी आपका हो जाएगा बिल्कुल डाइट आंसर अगला प्रसना है कौन सा अधिकरण तत्पुरुष रमास का एक्जामपल नहीं है आपको यह बताना है तो अधिकरण तत्पुरुष में क्या होता है मे और पर की बिवक्ति होती है आर्थ में लिया जाता है तो इस प्रसन के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा धर्म ब्रस्ट इसमें अपादान का रखोगा धर्म शी ब्रस्ट जबकि पुरुषों में उत्तम द तत्पुरु शमास है, तो तत्पुरु शमास के छे भीद होते हैं, कर्म कारक से ले करके अधिकरण कारक तक तत्पुरु शमास होता है और तत्पुरु शमास में विवक्ति का लोग पाया जाता है, जैसे धर्म ब्रश्ट में आपको विवक्ति शे नहीं नजराएगा, आप आपको यहां पर विग्रह करके समझना पड़ेगा कि धर्मब्रष्ट यानि धर्मशे ब्रष्ट तो बिल्कुल डी आपका राइड भिकलप होगा डी में आपका अपादान तत्पुरु शमास है जिबकि से इस तीनों में अधिकर्ण तत्पुरु शमास है अगला प्रस्न है बात मत करो ये भी गलत है सुद्ध वाग के रही है सी आपका देख लिजे मुझे आपका काम बहुत पसंद है ये वाग की पूरी तरह से सुद्ध है तो सी आपका राइड भिकलप हो गया अगला प्रस्न है पंजाब में हिंदी का परचार किसने किया तो सरद्धा राम दुखी होना क्या कहेंगे इसे इसके लिए एक सब्द बताएगे तो इसको बोलता है शूब यह आपका राइड अंसर है जब सब्दता न मिलने में इंदान कोई दुखी हो जाए उसके लिए शूब सब्द प्रयोग किया जाता है अगला प्रस्ण है आपका दूसर का पर्याय वाची होगा आप सभी आंसर करते चलेंगे दूसर का पर्याय वाची बिल्कुल सही बेसर सी होगा आपका बिल्कुल राइट आंसर इस प्रस्ण के लिए अगला देख लिए अगला प्रस्ण है आपका खाने की एक च्छा के लिए बताना है आपको एक सब्द है तो खाने की इक्चा के लिए उसको बोलते हैं बुवुक्षा बिल्कुल आपको भी हो जाएका आपका बिल्कुल राइट अंसर इस प्रस्न के लिए अगला प्रसन है और आज की सिंखला का अंतिम प्रसन है ऐसे ही मौतपड़ु प्रस्तियों की सिंखला के साथ मिलेंगे हम अगले वीडियो में तो एक बार फिर से जितने बी लोग नए विएवर्ज आप सभी लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे साथ ही वीडियो का आप लाइक और शेयर भी कर देंगे इस प्रस्थ में है आपका कि असपर्ष ब्यंजन कंठे ध्वनी अगोस और महाप्राड ध्वनी है तो सबसे पहले आप जान लिजिए असपर्ष ध्वनी किस अगोस में क्या होता है पहला, दूसरा और तीसरा यह अगोस कहे जाते हैं अगर वही बात के लिजए आप महाप्राड की टो चौutos और पांचवा किसे भी वर्ग का जिसे कवर्ग हो गया चौब रक हो गया तौवर्ग, तौवर्ग, पवर्ग, तौवर्ग से भी वर्ग का चाहटा और पाँच वा गल bono किए दूसरा और पाँचा स्वा चाहएथ मुद्विया क्तर चाहिए हो न चीया की पहला तीसरा पाँच मनस आल्प प्राण होतेパ худtech पहला किसरोμαι और दो और चार महाप्राण होते हैं तो अगर यहां देखा जाए कतर में तो आपका ख और घ ख और घ दो ऐसे वरड हैं जो असपर से बिंजन भी है कंठे भी हैं और महाप्राण में हैं अगोस में मैंने क्या बताया आपको पहला, दूसरा और तीसरा यह आपके अगोस होते हैं एक, दो और तीन जबकि चौथा और पाँचमा सघ खोस होता है साथ ही आप यहीं पर जा लिजिए कि तीनों जो सघ होते हैं यानि दन्तिय तालब में और मुर्दने श, स, स, यह तीनों सघ भी आपके अगोस होते हैं वहीं पर ह, यह, वर, र, यानि ह, और अंतस्तवड यह, वर, र, लो को अंतस्तवड बोलते हैं यह सभी सघोस में आ जाएंगे वहीं पर यह, वर, र, ल, अलप प्राड में आते हैं और आपका स, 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 और ह, यह चारो जो उसमें बेंजन कहे जाते हैं यह महाप्राड में आते हैं तो हिंदी की ब्याकरण से सम्मंदित आपको वीडियो डिटेल में देख लेंगी तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा C तो इस प्रस्न के लिए जतनी भी व्याक्या यहाँ पर होनी चाहिए थी तो इस प्रस्न बिल्कुल क्लियर हो जाए तो आसा करता हूँ आपको वीडियो कापी अच्छा लगा हुआ तो मिलते हैं अगले वीडियो में